देखो, बस सोचने का तरीका बदल के इस क्वेश्चन को कितनी आसानी से हम लोग सॉल्व करेंगे। कहा जा रहा है कि दो संख्याओं का अंतर उनमें से बड़ी संख्या के 20 प्रतिशत के बराबर है। यदि छोटी संख्या 40 है तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखो, जनरली लोग क्या करते हैं कि दो संख्या का अंतर x घटाओ y हो गया और बड़ी संख्या x है तो इसका 20 प्रतिशत के बराबर कर देते हैं, मतलब x गुना बीस बटा सौ। फिर छोटी संख्या y का मान चालीस रखने के बाद x का मान कैलकुलेट करके निकालते हैं कि क्या आएगा। लेकिन आप सिंपल ऐसे भी सोच सकते हैं कि अगर दो संख्या x और y रहा होगा और इनके बीच का अंतर 20 प्रतिशत दिया है, तो भाई अगर ये x अगर 100 प्रतिशत रहा होता तो y जरूर 80 प्रतिशत होना चाहिए इस बड़े वाले संख्या का। इसका मतलब ये है कि x के 80 प्रतिशत का मान 40 है, मतलब छोटी संख्या जो है वो बड़ी संख्या का 80 प्रतिशत है। तो भाई 40 से 80 दो बार में कट गया, 2 से 150 बार में, तो x का मान क्या आएगा 50, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। तो अगर मेथड समझ में आया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए, क्योंकि नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुंच नहीं रहा है मेरे लॉन्ग वीडियोस का। एक उम्मीदवार पचहत्तर प्रतिशत वैध मत से विजयी हुआ, पाँच लाख साठ हजार मतों में से पंद्रह प्रतिशत मत अवैध थे, तो विजयी उम्मीदवार को वैध मत कितने मिले ये पूछा जा रहा है। तो भाई पंद्रह प्रतिशत मत अवैध हुए तो जरूर पचासी प्रतिशत मत वैध रहे होंगे, और इसका भी पचहत्तर प्रतिशत मिला है जीतने वाले को, तो और पचहत्तर बटा सौ कर दो। अब देखो दो और दो चार जीरो चार जीरो कट गया। अब यही मामला फंस गया कि अगर गुना करते हैं तो समय बर्बाद होगा, नहीं करेंगे तो नंबर खराब होगा। तो फिर देखो इसको हम लोग क्या समझ सकते हैं कि छप्पन का मतलब सात गुना आठ होता है, पचासी का मतलब सत्रह गुना पाँच होता है, और पचहत्तर होता है पच्चीस गुना तीन। तो इसका गुणनफल चाहे जो कुछ भी हो उसमें इन सभी से भाग लगना चाहिए। तो देखो भाग लगाना नहीं है, विभाज्यता का नियम हम लोग पढ़ रखे हैं, चेक कर दो। आठ से देखो सभी में लग गया क्योंकि पीछे तीन जीरो है, पच्चीस से लग गया क्योंकि सभी में पीछे दो जीरो है। तीन का नियम कहता है कि अंकों के योग में तीन से लगना चाहिए, तो भाई पाँच और तीन आठ नहीं लगा, आठ और दो दस नहीं लगा, सात पाँच बारह और दो चौदह इसमें भी भाग नहीं लगा, बचा कौन पाँच तीन आठ सात पंद्रह, इसमें तीन से भाग लगता है, यही इसका आंसर होगा। देखो इस तरह के क्वेश्चन में बस एक फॉर्मूला याद रखने का जरूरत है, x plus y plus x y by hundred percent. और बिल्कुल कंफ्यूज होने का जरूरत नहीं है कि कहाँ प्लस लेना है कहाँ माइनस लेना है। याद रखो कि फॉर्मूला प्लस वाला ही लेंगे, और जब बढ़ोतरी होगा तो प्लस साइन लेना है और घटने वाला बात होगा तो माइनस साइन लेना है। अब देखो यहाँ आय में पहले बीस परसेंट बढ़ोतरी हुई मतलब प्लस बीस लेना है, फिर तीस परसेंट बढ़ोतरी हुई तो फिर प्लस तीस लेना है, और कुल प्रतिशत वृद्धि ज्ञात करना है तो भाई बीस प्लस तीस प्लस प्लस बीस गुना प्लस तीस बटा में एक सौ, बस इसी को सॉल्व करना है। तो भाई दो जीरो दो जीरो कट गया, और बीस और तीस पचास और तीन दूना छः, छप्पन प्रतिशत पॉजिटिव में आ रहा है, मतलब छप्पन प्रतिशत की वृद्धि होगी, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। अगर मेथड समझ में आया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए, क्योंकि नोटिफिकेशन। देखो एक व्यापारी खरीद पर पच्चीस प्रतिशत, कर्मचारी के वेतन पे पच्चीस प्रतिशत और रखरखाव पर पचास प्रतिशत खर्च करता है और कुल दो लाख रुपए वेतन चुकाता है, तो रखरखाव पर खर्चा पूछा जा रहा है। तो देखो पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत और पचास प्रतिशत, मतलब पूरे सौ प्रतिशत का हिसाब आपको दिया हुआ है और कोई शेष वगैरह भी नहीं बोल रहा है, तो ये सिंपल क्वेश्चन है। अब पच्चीस प्रतिशत जो कर्मचारी के वेतन पे खर्च करता है उसका मान दिया हुआ है दो लाख रुपए, और रखरखाव पे पूछा जा रहा है जो कि पचास प्रतिशत है, तो पचास प्रतिशत का मान क्या हो जाएगा, पच्चीस दूना पचास, तो दो लाख का दुगना चार लाख हो जाएगा पचास प्रतिशत का मान, मतलब कि रख रखाव पर चार लाख रुपए खर्च हुए। तो अगर मेथड समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि लॉन्ग वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।